तो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तीन बहुत ही ज़दा टेस्टी रेसिपीस जिनको आप चुटकियों में फड़ा फड़ा बना सकते हैं और इन रेसिपीस को आप लांच यह ट्रेंट में इंजॉय कर सकते हैं तो सबसे पहले हम मनाएंगे भिंडी मसाला भिंडियों को मैंने धो लिया है और आगे पीछी थोड़ा-thोड़ा काट दिया इसके बाद बीच से इस तरह से हम कट करके देख लेंगे भिंडी खराब तो नहीं है और इस तरह से दो पीसीज में भिंडी को हम काट लेंगे और आप धोने के बाद थोड़ा सा पोंच लेंगी तो बैटर रहेगा तो चलिए मैंने यहाँ पर लिया एक इंच अध्रक का तुकड़ा, एक प्यास, एक टमाटर और छे से साथ बड़ी-बड़ी लसन की कलिया इन सब को इस तरह से बारीक पीस लेना है अब मैंने ले लिए एक पैन और उसमें मैंने पचास से साथ ग्राम मस्टर डॉयल टाल दिया है तेल को हमें यह आच्छे से गरम कर लेना है और तेल जैसे ही गरम हो जाएगा तो कौटे टी स्पून मेथी दाना डाल देंगे और मेथी दाने को अच्छा सा गोल्डन होने तक तेल में इस तरह से हम फ्राइ कर लेंगे और जैसे ही मेथी दाना हमारा गोल्डन हो जाएगा उसके बाद जो कि हमने मसाला अल्रेडी तैयार करके रखा है उस मसाले को हम तेल में डाल देंगे और इस मसाली को कम से कम हमें 10 मिनिट के लिए अच्छे से भून लेना है जैसे आप तेल में मसाला डालेंगे आप देखेंगी कि बहुत ज़दा छीटे आ रहे हैं इसलिए आप इस तरह से कवर करके आराम से 10 मिनिट के लिए slow flame में मसाली को भून लेए यह देखिए 10 मिनिट में ही जो मसाला है वो तेल छोड़ देगा और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से भुन चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ कॉमन मसाले तो टैस के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे नमक और टैस के अकॉर्डिंग ही डालना है लाल मिर्श का पॉडर और इतनी मज़ेदार यह जो भिंडी मसाला है बन के तयार होगी कि सब को पसंद आएगी एक टीस्पून डाल देंगे धनिया पॉडर और कॉटे टीस्पून हमें डालना है हल्दी इन सारी चीजों को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा सा हम यहाँ पर पानी डाल देंगे क्योंकि हमने सूखे मसाले डाले हैं और आपको यह देखना है कि मसाले हमारे जल यहाँ मासालें छोड़ना दीने में आपको नड़ना को सेब्सक्राइब हैं जो भी जो भी कि काटने के बाद पैला कर दूज्ट है , भी कोपने कलो दंगे , और भी लास नहीं ज़ना मंत sutरा को यह भी को भी कोत्रीने करें आपको भिंडियों को mix नहीं करना है बस इसी तरह से cover करके आप 5-6 मिनिट के लिए slow flame पर भिंडियों को पका लिजिए और यह देखिए 5-6 मिनिट में ही जो हमारी भिंडी है अच्छे से पक चुकी है और जो मसाला already काफी अच्छे से भुन चुका है तो इनको हम एक बार और मिक्स करेंगे और अब हम मिलाएंगे इसमें कुछ बहुत ही बढ़िया से जिससे हमारी जो भिंडी मस्त बन के तयार होंगी तो देखें यहां पर मेरे पास है दही अब दही जो है वो आपको सिर्फ एक बड़ा चम्मच भरके डालना है बहुत जादा दही नहीं डालना है जो हमारे नॉर्मल डिश की चम्मच होते हैं जो से हम खानों कर निकालते हैं बस आप वही डाल दीजिए और जो दही है वो आपका फिटा हुआ होना चाहिए गैस की फ्लेम आप स्लो पर रखें और दही डालने के बाद भिंडी मसाला दही सब को हम अच्छे से मिक्स कर ले तो यह देखिए बहुत ही मज़ेदार हमारी भिंडी मसाला बनकर एकदम तयार है उपर से डाल दीजिए आप कॉटिटी स्पून के बराबर गरम मसाला तो देखिए गैस जो भिंडी नहीं भी खाते होंगे आप इस तरह से उनको भिंडी मसाला बना कर देंगी तो उंगलिये चाट चाट कर खा जाएंगे और जो मेरे husband ने एक जमाने में वो भिंडी नहीं खाते थे मैंने इस तरह से जब उनको भिंडी मसाला बना के दिया तो उनको इतना पसंद आता है कि जब भी उनका मन होता है वो बोलते हैं कि बस मुझे भिंडी मसाला बना कर खिला दो एक बार इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राइ करिए और उपर से डाल दीजिए हरा धनिया तो हमारी चट पट भिंडी मसाला बन कर यहां पर एक दम रेडी है और आज की हमारी जो दूसरी रेसिपी है यह मेरी बचपन की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रेसिपी है एनी टाइम मैं इस रेसिपी को बना कर खा सकती है तो मैंने लिया है डेड का पेसन उसमें डालना है कौटे टीस्पून जीरा, कौटे टीस्पून हींग और टेस्ट के अकौडिंग डालना है हमें नमक और उसके साथी कौटे टीस्पून डाल देंगे बेकिंग सोडा या फिर बेकिंग पाउडर और उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे पानी पानी आपको डालना है थोड़ा थोड़ा करके और अच्छे से हम mix करते हुए इसका एक अच्छा सा बैटर बना लेंगे एक दम lumps free देखिए पानी बहुत जादा नहीं डालना है बैटर जो है वो बहुत बतला नहीं करना है जिस तरह से आप consistency देख सकती हैं इसी तरह से आपको एक बैटर बनाकर ready कर लेना है अब इस बैटर को हम 10 मिनिट के लिए rest पर रख देंगे तो चलते हैं next process की तरफ यह देखिए मैंने यहाँ पर लिया है दो लसन की बड़ी बड़ी कलियां और साथ ही ले ले लेंगे दो से तीन हरी मिर्ची इस तरह से हम खल बटे में इनको कूट लेंगे इनको हमें अच्छे से दरदार करके कूट लेना है जिस तरह से आप देख सकती हैं अब हम इनको रखते हैं एक साइड और चलते हैं next process की तरफ तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक बड़ा सा पतीला और इसमें मैं ले रही हूँ आधा किलो दही दही मेला जो है वो डेरी वाला है थोड़ा सा खटा दही होना चाहिए तभी यह रैस्पी मज़िदार बनके तयार होती है करना है आपको दही को हाथों से मिक्स करना है क्योंकि हमें इसमें जो दही के लंच होते हैं वो भी चाहिए और थोड़ा सा हमें दही को मिक्स भी करना है इसलिए आप हाथों से इस तरह से इनको मिक्स करें ताकि जो दही है इसमें थोड़ा से दही के लंप्स रहें तो चलिए इसमें अब हम डाल देंगे धेर सारा पानी आधा किलो मैंने लिया है दही तो उसमें कम से कम दो बड़े ग्लास या दो से धाई बड़े ग्लास भरके हमें पानी डाल देना है और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो सबसे पहले अब हम इसमें कुछ मसाले आइड करेंगी तो टेस्स के अकॉर्डिंग मैंने डाल दिया है नमक और हाफ टी स्पून भरके हमें डालना है कुटी हुई लाल मिर्ची कोशिश करें कि कुटी हुई लाल मिर्ची डाले और जो हमने लस्सन और हरी मिर्ची को मुझे बताइए कि आपको ये recipe कैसी लेगी उपर से हमें डाल देना है कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ी सी हमने यहाँ पर slice में कटी हुई प्यास लिए उसको भी आम इस तरह से खोल कर डाल देंगे जो प्यास है वो सिर्फ आधी गटान है बहुत जादा प्यास नहीं देन है तो चलिए इस भगोने को भी हम ढख कर एक साइट रख देंगे और इस तरफ हमारा जो बेशन था उसको रखे हुए दस मिनिट हो चुके हैं तो आप इसमें मैं एड़ कर रही हूं टेस्ट के अकॉर्डिंग बारिक बारिक काट कर हरी मिर्ची तो दो से तीन में यहाँ हरी मिर्ची ले रही हूं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची जो है वो कम जादा कर सकते हैं और उसके साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूं एक बड़ी प्यास जिसको मैंने स्लाइस में काट लिया इनको आप हाथों से खोलने और उपर से डालना है थोड़ा पानी और मिलाएंगे तो जो बेसन की कंसिस्टेंसी वो थोड़ी सी लूज होना चाहिए बहुत जादा हाथ बेसन हमें नहीं चाहिए तो देखे गाईस आप देख सकती हैं बेसन की जो कंसिस्टेंसी है वो हमें इसी तरह से चाहिए अब मैंने ले लिए यहाँ पर एक कु दोने के बाद चावलों से चार गुना पानी डालका हम इनको पकने रख देंगे साथ ही इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक और यह देखे जब चावल हमारे 90% तक अच्छे से पक जाएंगे तो चावलों में जो भी एक्स्ट्रा पानी है आप इन पानी को छान ल मैंने गरम कर लिया है तो जो पकोड़े हैं आप अपने हिसाब से छोटे बड़े कैसी भी साइस के फ्राई कर सकती हैं और जो पकोड़े हैं वो हमें एक दम क्रिस्पी और गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है तो आप देख सकती हैं जो पकोड़े वो काफी अच्छे से fry हो चुके हैं और एक नीचे भी गिर गया है तो सारे पकोड़ों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जैसे मैंने प्लेट में पकोड़ों को fry गर के निकाला सारे घर के लोग आगा एक मुझे देदो दो मुझे देदो क्यूंकि बारिश चल रही है और पकोड़ों देखकर सब की नियत खराब हो जाती है तो बस इन गर्मा गरम पकोड़ों को हम डाल देंगे एक दही वाले मिक्सचर में अच्छा अच्छे से मिक्स करेंगे इसके बाद हम इन पकोड़ों को ढखकर रख देंगे ताकि यह अच्छे से सॉफ्ट हो सके पांच से छे मिनिट लिए तड़का तयार कर लेते हैं तब तक मस्टर्ड ओईल लिया है मैंने थोड़ा सा उसमें डालना है भर के हमें जीरा तो हाफ टीस्पून मैंने जीरा डाल दे है जीरा जैसे ही क्रैकल होने लगेगा तो कॉटर टीस्पून हींग और दो से तीन लाल खड़ी मिर्ची डाल देंगे और यह इतना मस्ट जो तड़क इसको हम कवर कर देंगे ताकि इसका जो स्मोक है वो थोड़ी देर के लिए अंदर रहे और हमारी डिश में जो मज़ा आने वाला है आप एक पर सरूर ट्राइ करिए 10-15 मिर्ट के बाद ही आप इस डिश को सर्व करें ये तिनी जदा माउथ वाटरिंग डिश है कि मुझे इतनी पसंद है तो चलिए अब हम कुछ और भी तयारियां कर लेते हैं इस डिश को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए अभी देखें मेरे पास सिर्फ 5-6 हरी मिर्ची थी इनको मैंने धो लिया कपड़े से आप एक बार जरूर पोच ले और उसके बाद हरी मिर्ची को बीट से कट करके हमें तेल में फ्राइ करना है सिर्फ एक मिनिट से भी कम टाइम के लिए बहुत ज़दा फ्राइ नहीं करन है और जैसे आप देखें कि हरी मिर्ची हलकी हलकी सी फ्राइ हो गई है तो बस आप उनको प्लेट में निकाल लें लेकिन एक बात का खयाल रखें कि बीट से आप कट सरूर लगा ले नहीं तो तेल में जाने का मिर्ची एकदम फटने लगती है और चीटे बाहर आते हैं यहां पर हमारी बहुत ही जादा टेस्टी फ्राइ हरी मिर्ची एकदम रेडी है इन हरी मिर्च को आफटा फट इस तरह से तल कर देखें किसी भी खाने का यह बहुत ही जादा टेस्ट बढ़ा देती है इन चटपठी खटी और बहुत ही टेस्टी हरी मिर्च को हम रखते है एक साइड और चलते हैं नेक्स प्रोसेस की तरफ अब आप देखे यहाँ पर हमारे जो स्टीम राइस हमने दम के लिए रखे थे एक दम रेडी है इन गर्मा गरम राइस को हम सर्व करते हैं दही के भजीयों के साथ तो यह देखे हमारे जो पकोड़े थे वो एकदम दही के पानी में अच्छे से फूल चुके हैं और यह डिश जो है ना इतनी लाजवाब होती है अगर आप इसको लंच में डिनर में बनाएगी ना तो आप इतने मस्त होके पूरी फैमली खाएगी कि मज़ा आ जाएगा तो इन इंट्रस्टिंग बहुत ही टेस्टी दही के भजियो को मैं सर्फ करती हूँ स्टीम राइस के साथ और साथ में होती है यह चट पटी फ्राइड हरी मिर्ची तो कैसे लगा यह कॉमिनेशन जरूर बताएं एक बार जरूर ट्राइ करें तो चलिए चलते हैं थर्ड रेस्पी की दरफ तो मैंने यहाँ पर गरम पानी लिया है और उसमें डाल दे हैं तेड़ कप सोया बीन की बरिया दस मिनिट के लिए इनको हम अच्छे से सोब्ट होने के लिए रख देंगे और इस तरफ मैंने ले लिया है आधा कप मस्टर्ड ओयल इसमें डालना है सारे खड़ी गरम मसाले लांग, इलाइची, बड़ी लाइची, काली मिर्ची छोटी लाइची, दाल चीनी, तेज पत्ता और हाफ टीस्पून डालना है हमें यहाँ पर जीरा और सारे गरम मसाले जब अच्छे से क्रैकल हो जाएंगे तो हम डाल देंगे दो टीस्पून जिंजर और गार्लिक का पेस्ट और एक टीस्पून हमें यहाँ पर डालना है सौफ का पॉडर और इन सारी चीजों को हम अच्छे से भून लेंगे कम से कम 2-3 मिनिट के लिए और इसके पाद हम यहाँ पर डाल देंगे दो बड़े टमाठर स्लाइस में कटे हुए टैस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची और इसके साथ ही डाल देंगे हाफ़ टीस्पून या फिर टैस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सारी चीजों को हम तब तक अच्छे से फ्राइ कर लेंगे भून लेंगे जब तक कि जो हमाल टमाटर वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते थोड़ा सा पानी ज़रूर डालेंगे ताकि जो मसाला है वो बिल्कुल भी नहीं चिपके तो चलिए टमाटरों को अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेते हैं तो टमाटर हलकी से सॉफ्ट हो जाएंगे तो कौटे टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला ज़रूर डालेंगे और उसके साथ ही यहाँ पर हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा दही पचास ग्राम दही मैंने लिया है इसको अच्छे से आप फेट लें और दही को डाल कर कम से कम आप एक से दो मिनिट के लिए बराबर चलाएं दही जो है वो बिल्कुल भी नहीं भटना चाहिए और एक से दो मिनिट के बाद यहाँ पर हमें डाल देना है अपनी फूली होई सोया बीन की बढ़िया जो कि हमने गरम पानी में दस मिनिट के लिए पुला कर रखी है और सारी चीजों को हाई फ्लेम पर हम पकाएंगे बराबर मिक्स करती होई तब तक जब तक की जो मसाला है उससे तेल रिलीज नहीं हो जाता जब बढ़ियों से तेल उपर आ जाएगा तो उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे दो ग्लास पानी देखे मैं यहाँ पर बना रही हूँ सोया बीन का बहुत तेस्टी वाला पुलाओ तो एक ग्लास मैंने चावल लिए हैं चावलों को अच्छे से मैंने धो लिया इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे दो ग्लास पानी अगर आप इस पुलाओ को कुकर में बना रही हैं तो दो ग्लास से थोड़ा कम पानी डालें अगर आप किसी पतीले औ गरम बना रहे हैं तो फिर दो गलास पानी डालें एक गलास चावल में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी टाइम आप चाहें तो नमक को भी चक लें अगर कम हो तो आप नमक को थोड़ा सा एड़ कर दें दो सीटी आने तक हम अच्छे से इनको पका पुलाव वो कैसा बना है तो यहां पर हमारा सिर्फ दस मिनिट में बहुत यम्मी और मज़ेदार सोया बीन का पुलाव बनकर एक दम रेड़ी है इस पुलाव को हम सर्व करेंगे अपने मन पसंद चटनी दही या फिर दही के रायते के साथ तो उमीद करती होंगे इंशाल